आइए थोड़ी सी प्रैक्टिस कर लेते हैं rates को कंप्यूट करने की। इससे हम बेहतर तरीके से समझ पाएंगे कि rates क्या होते हैं। तो हमें दिया हुआ है there are three car sales people at the local car dealership. तो एक लोकल कार बेचने की दुकान पे तीन लोग हैं जो कारें बेचते हैं, three car sales people. The table below shows how many cars each sales person has sold. तो यहाँ पर ये जो टेबल दिया हुआ है ये हमें बताता है कि हर एक सेल्स पर्सन ने कुल कितनी कारें बेची हैं। तो यहाँ पर हमारे कार के सेल्स पर्सन का नाम दिया हुआ है, शार्की, स्नेक और बुलडोज़र। नाम तो बड़े अच्छे इनके। और फिर हमें दे रखा है कि ये कितने साल से इस दुकान में काम कर रहे हैं, इनके इयर्स ऑफ एम्प्लॉयमेंट। और फिर हमें बताया गया है कि हर एक ने कुल कितनी कारें बेची हैं, कार्स सोल्ड। हमें पता लगाना है which car salesperson sold the most cars per year, यानी कि हमें पता लगाना है कि किस कार सेल्स पर्सन ने सबसे ज़्यादा कार्स बेची हैं पर ईयर के हिसाब से। हमें यहाँ पर rate निकालना है कार्स पर ईयर का, यानी कि कितनी कारें बिकी हैं पर ईयर। हमें पता लगाना है कार्स सोल्ड पर ईयर का rate, और हमें दे रखा है कि शार्की ये टू इयर्स में 104 कार्स बेचता है, स्नेक बेचता है सेवन इयर्स में 322 कार्स और बुलडोजर ये 12 इयर्स में 500 और 16 कार्स बेचता है। तो हम इनके कार्स के बेचने का rate निकाल सकते हैं अगर हम इनकी बेची हुई कार्स की क्वांटिटी को इनके इयर्स ऑफ एम्प्लॉयमेंट से डिवाइड कर दे तो। तो चलिए करते हैं और यहाँ इन सभी का कार्स पर ईयर का rate निकालते हैं। तो शार्की ने बेची हैं 104 कार्स कुल मिलाकर टू इयर्स में, तो इसकी कार्स बेचने का rate क्या होगा? 104 को अगर हम 2 से डिवाइड कर दें तो हमें मिलता है 100 डिवाइडेड बाई 2 होता है 50 और 4 डिवाइडेड बाई 2 होता है 2 के बराबर, यानी कि शार्की बेचता है 52 कार्स, 52 कार्स पर ईयर। चलिए बात करते हैं स्नेक की। तो स्नेक ने बेची हैं 322 कार्स, 322 कार्स कुल मिलाकर सेवन इयर्स में। तो इसके कार बेचने का rate कितना है? तो 322 को हमें 7 से डिवाइड करना होगा यहाँ पे। चलिए इसे डिवाइड कर लेते हैं। मैं यहाँ पर डिवाइड कर लेती हूँ। 322 डिवाइडेड बाय 7, तो 32 में जाता है 7 4 टाइम्स कम्प्लीटली। 7 टाइम्स 4 होता है 28। यहाँ पर हम इसे सब्ट्रैक्ट कर देंगे, हमारे पास बचा 4, 32 माइनस 28 4 होता है। इस 2 को नीचे उतार लेंगे और 42 में 7 जाता है 6 टाइम्स कम्प्लीटली। 7 टाइम्स 6 होता है 42, इसे सब्ट्रैक्ट कर लेंगे और हमारे पास कुछ भी नहीं बचता है यहाँ पे।
तो हम कह सकते हैं कि स्नेक बेचता है 46 कार्स 46 कार्स पर ईयर। ये स्नेक के कार्स बेचने का rate है। इसी तरीके से अगर बुलडोजर की बात की जाए तो बुलडोजर ने बेची हैं 516 कार्स 12 इयर्स में, यानी कि 516 कार्स डिवाइडेड बाय 12 इयर्स। अब चलिए देखते हैं कि 516 को अगर 12 से डिवाइड करते हैं तो हमें क्या मिलता है। इससे मैं यहाँ कर लूँगी, जगह की थोड़ी सी कमी है हमारे पास, ठीक है। तो 51 इसमें 12 कितनी टाइम्स जाएगा? 12 टाइम्स 4 होता है 48। 12 टाइम्स 4 होता है 48। 51 में से अगर हम 48 माइनस कर ले तो हमारे पास बचेगा 3। चलिए इसे सब्ट्रैक्ट कर लिया हमने, 3 बचा हमारे पास, इस 6 को नीचे उतार लेंगे और 12 टाइम्स 3 होता है 36 के बराबर। इसे सब्ट्रैक्ट कर लेंगे और हमारे पास कुछ भी नहीं बचेगा रिमाइंडर में। तो हम कह सकते हैं कि बुलडोजर के कार बेचने का rate है 43 कार्स, 43 कार्स पर ईयर का। यहाँ पर हमें इन तीनों के कार बेचने का rate पता चल गया है और हम देख सकते हैं कि शार्की ने सबसे ज़्यादा कार्स बेची हैं पर ईयर में और सबसे कम कार्स बेची हैं बुलडोजर ने। तो यहाँ पर हमारा आंसर होना चाहिए शार्की, क्योंकि शार्की वो कार सेल्स पर्सन है जिसने मोस्ट कार्स बेची हैं पर ईयर के हिसाब से। इसे बंद कर लेंगे और आंसर चेक कर लेते हैं। जी हाँ, सही है ये।